Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial. और आज हम बात करने वाले हैं जन आंदोलन के बारे में। तो uttarakhand में कई सारे जन आंदोलन हुए हैं, स्वतंत्रता से पूर्व भी और स्वतंत्रता के बाद भी। तो कुछ लिस्ट है, उनके बारे में हम जानकारी लेंगे, बहुत ही इनडेप्थ हम देखने वाले हैं, तो आप लोगों को इसे बहुत अच्छे से तैयार करना है। तो पहला जो आंदोलन है वो है आपका कुली बेगार आंदोलन, जिससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसमें एक चीज़ है आप लोगों का कि जो अब लेवल थोड़ा सा बढ़ने लगा है एग्जाम्स का, तो उससे जो माइनर डिटेल्स हैं उन्हें भी आप लोगों को याद रखना है। तो पहली चीज़ है आप लोगों को याद रखना है खबियाड़ी गांव अल्मोड़ा। तो जो कुली बेगार आंदोलन हुआ था उसे सबसे पहले शुरुआत कहाँ से किया गया था? खबियाड़ी गांव अल्मोड़ा से शुरू किया गया था 13-14 जनवरी 1921 को, 13-14 जनवरी 1921 बागेश्वर में सरयू नदी के किनारे, ये था उत्तरायणी मेले के टाइम पे बद्रीदत्त पांडे, हरगोविंद पंत व चिरंजी लाल के नेतृत्व में ये हुआ था। कौन सा? कुली बेगार आंदोलन। तो इसमें दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है। एक हो गया खबियाड़ी गांव, दूसरा हो गया सरयू नदी, तीसरा हो गया उत्तरायणी मेला और चौथा हो गया 13-14 जनवरी 1921। तो ये चार जो हैं ये आपके कीवर्ड हैं, याद रखिए इनको। इसमें बद्रीनाथ, बद्रीदत्त पांडे, हरगोविंद पंत, चिरंजी लाल ये इंपॉर्टेंट आदमी थे। चालीस हजार लोगों ने बेगार न देने का संकल्प लिया एवं बेगार रजिस्टर को सरयू में बहा दिया था और इस कुप्रथा का इसके साथ ही अंत हो गया था। तो कीवर्ड्स पे फोकस करना आप लोग शुरू कीजिए। तो खबियाड़ी गांव, सरयू नदी, 13-14 जनवरी 1921 और उत्तरायणी मेला। उसके बाद जो महत्वपूर्ण है वो है आपका टिहरी राज्य आंदोलन। तो आपका 21 के बाद कौन सा सीधे आप पहुंच रहे हैं 39 पे। तो पहला है आपका 29 में कुली बेगार। अब है, अब बात करेंगे टिहरी राज्य आंदोलन की। और ये आंदोलन क्यों हुआ था? प्रजातंत्रात्मक शासन के लिए, मीन्स डेमोक्रेटिक जो रूल था उसके लिए हो रहा था, क्योंकि जो राजा था वहाँ का उसने मना कर दिया था। तो इस वजह से वो क्या चाह रहे थे कि वहाँ पे प्रजामंडल की स्थापना हो। तो 1939 में प्रजामंडल की स्थापना की गई। किस किस ने की थी? श्रीदेव सुमन, दौलत राम, नागेंद्र सकलानी एवं वीर चंद्र सिंह गढ़वाली के द्वारा प्रजामंडल की स्थापना की गई थी। तो कीवर्ड हो गया आपका कि एक तो प्रजामंडल हो गया, प्रजामंडल की स्थापना कब हुई थी? 1939 को। इसके बाद है, इसके बाद सुमन को जेल में डाल दिया गया। मई 1944 में सुमन अनिश्चितकालीन हड़ताल पर बैठ गए। कब? 1944 में। 25 जुलाई 1944 को 84 दिन की भूख हड़ताल के बाद सुमन की मृत्यु हो गई। इसके बाद जो आंदोलन की बागडोर थी वो पहुंच गई किसके हाथ में? दौलत राम, भोलूराम नौटियाल और नागेंद्र सकलानी के हाथ में।
भारत के स्वतंत्र होने पर सकलानी, सकलाना सॉरी सकलाना टिहरी में राज्य के खिलाफ विद्रोह हो गया। 1947 की ये बात है। फिर उसके बाद बात आती है 1948 में कीर्तिनगर आंदोलन हुआ और इसमें मोलूराम नागेंद्र सकलानी की मृत्यु हो गई। 1949 में राजा मानवेंद्र शाह ने विलीनीकरण में प्रपत्र पर हस्ताक्षर कर लिए। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए एक अच्छी बात यह है कि आप 47, 48 और 49 ये आप लोगों को याद रखना है। और इसमें क्या है, आप लोगों का जो स्टार्ट हो रहा है वो हो रहा है आपका ऊपर से अगर हम देखते चले तो ये है आपका 1939 से स्टार्ट हुआ है, फिर 44, 47, 48 और 49। तो जो घटनाएं हुए उनको इसी हिसाब से आपको याद रखना है। 1 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को 1949 को टिहरी संयुक्त प्रांत उत्तर प्रदेश का जिला बन गया। इसीलिए जो हमने पढ़ा था कि जो जो ज़िले हैं उनका जो फॉर्मेशन हुआ था कब कब हुआ था, तो हमें पता है कि 1949 में हुआ था। अब उसके बाद जो आंदोलन आता है वो है आपका डोला पालकी आंदोलन। ये शिल्पकार दलितों के द्वारा किया गया था। सवर्ण दुल्हनों के, के समान अधिकार उन्हें भी आ, उनकी उनकी ज़रूरत थी, इसलिए उन्होंने इस आंदोलन को किया। और दलितों को शादी व अन्य अवसर पर डोला पालकी में बैठने का हक नहीं था। अभी भी बहुत सारी जगह ये प्रथाएं चल रही हैं, लेकिन जो डोला पालकी है वो काफ़ी पुरानी प्रथा है। तो इसमें क्या होता था कि जो दुल्हन होती थी, सवर्ण दुल्हन है तो डोला पालकी में बैठ सकती थी, लेकिन जो आ, दलित थे वो लोग इसमें नहीं बैठ सकते थे, डोला पालकी में नहीं बैठते थे। इसलिए शिल्पकार दलितों ने इस आंदोलन को किया था। जयानंद भारती द्वारा ये चलाया गया था। ये जो चलाया गया था आप लोगों का, तो जयानंद भारती जी का जो प्लेस है वो हमारे ही जो आप लोगों का बैजरो है उसके नज़दीक ही पड़ता है। इसमें एक इंपॉर्टेंट जो बात है वो है आपका कि 1911 में जो दलितों के लिए शिल्पकार शब्द का यूज किया गया था वो हरिप्रसाद टमटा जी द्वारा किया गया था। उसके बाद है सड़क आंदोलन। सड़क आंदोलन जो है वो 1940 का है और गढ़वाल की जनता द्वारा किया गया था। गरुड़ से कर्णप्रयाग तक और पौड़ी से लैंसडाउन तक ये सड़क का निर्माण किया गया था। उसके बाद है आपका कनकटा बैल। तो कनकटा बैल बनाम भ्रष्टाचार आंदोलन। यहाँ पर एक बात बता दूं मैं आप लोगों की, जो गरुड़ से कर्णप्रयाग तक और पौड़ी से लैंसडाउन तक लोगों की मांग थी कि सड़क का निर्माण किया जाए, इसी के लिए सड़क आंदोलन हुआ था 1940 में। उसके बाद आया, आता है कनकटा बैल बनाम भ्रष्टाचार आंदोलन। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग ये जो इसके जो स्टोरी है वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है। तो अल्मोड़ा के बडियार रैत लमगड़ा गांव में ये यहाँ से ये शुरुआत हुई थी और एक बैल के दोनों कानों में फुली लगाकर ऋण लिया गया था। तो यूजुअली आप लोगों को, आप लोगों को अभी भी पता होगा कि जो जानवरों का जो इंश्योरेंस करवाया जाता है उसमें क्या किया जाता है कि जो कान होता है उनका, उसमें उसमें छेद करके एक, एक तरह का एक टैग लगा दिया जाता है। तो उसमें क्या किया गया कि जो बैल था, बैल, बैलों के क्या किया क्या किए जाते थे कि कान काट दिए जाते थे और बैल क्या होता था, जिंदा होता था। तो यूजुअली क्या करना पड़ता है कि जब भी बैल की डेथ होती है, बैल मर जाता है, तो उसका जो कान है उसे लेकर वहाँ पर जो एक एविडेंस है या प्रूफ के तौर पर दिखाया जाता है। तो इस तरह से उन्होंने एक ही बैल को क्या किया था, दो बार मरा हुआ घोषित कर दिया था। तो बाद में दोनों कानों को काटकर एक बैल को ही दो बार घोषित कर दिया था मरा हुआ, और बीमा की जो राशि थी वो हड़प ली गई थी। uttarakhand संघर्ष वाहिनी द्वारा भ्रष्टाचार प्रतीक के रूप में कनकटे बैल को अल्मोड़ा, नैनीताल व अन्य जिलों में घुमाया गया और ये यहाँ तक कि उसे दिल्ली भी ले जाया गया था। उसके बाद आते हैं कुछ शराब विरोधी आंदोलन जो थी, ये विशेषतः महिलाओं ने इसको तेज किया था। 1984 में uttarakhand संघर्ष वाहिनी द्वारा नशा नहीं रोजगार दो, ये उनका नारा था और 1984 में इसे शुरू किया गया था। विश्वविद्यालय आंदोलन राज्य में विश्वविद्यालयों के लिए छात्रों द्वारा शुरू किया गया था। एन डी तिवारी ने उत्तर प्रदेश विधानसभा में फिफ्टीन फिफ्टी सिक्स में, फिफ्टी फाइव, फिफ्टी सिक्स में प्रस्ताव दिया था। 1973 में कुमाऊं विश्वविद्यालय नैनीताल और गढ़वाल विश्वविद्यालय श्रीनगर में स्थापित किए गए। 1973 आप लोगों को इसमें याद रखना है कि 73 में जो था दोनों जगह नैनीताल में और श्रीनगर में बने थे जो विश्वविद्यालय थे। स्थायी राजधानी गैरसैंण को बनाने के कई सारे प्रयास किए गए, तो उसमें जो सीरीज से ये सारी चीज़ें आप लोगों को याद होनी चाहिए। 1992 में 24-25 जुलाई को यूकेडी के 14वें महाअधिवेशन में काशी सिंह एरी गैरसैंण का नाम उन्होंने बदलकर क्या कर दिया था, चंद्रनगर कर दिया था, और ये वीर सिंह, वीर चंद्र सिंह गढ़वाली जी के नाम पर उन्होंने किया था और इसे घोषित किया था। किसने किया था? काशी सिंह एरी, और ये यूकेडी के कितनवें, चौदहवें महाअधिवेशन में हुआ था। उसके बाद आता है 93, 93 में kaushik समिति का गठन हुआ था और 94 में जो पिछला एक, जो पिछली पीडीएफ मैंने आप लोगों को दी थी उसमें दो पीडीएफ में अलग-अलग जो हो गया था kaushik समिति के बारे में 93 और 94, वो इसलिए है क्योंकि 93 में kaushik समिति का गठन हुआ था और 94 में रिपोर्ट प्रस्तुत की गई थी। 68% लोगों ने गैरसैंण राजधानी का समर्थन किया था। 24 सितंबर को uttarakhand महिला मंच द्वारा विशाल रैली का आयोजन किया गया।
2000 अक्टूबर में ही uttarakhand संघर्ष समिति द्वारा खबरदार रैली का आयोजन देहरादून में किया गया था, खबरदार रैली। उसके बाद आता है आपका 2004 में बाबा मोहन उत्तराखंडी द्वारा 13 स्थानों पर 38 दिनों के आमरण अनशन के बाद 8 अगस्त 2004 को ये शहीद हो गए। कहाँ पर हुए थे? बेनीताल में। ये आप लोगों को याद रखना है कि उन्होंने 38 दिन का जो था आमरण अनशन किया था, 13 स्थानों पर किया था और 8 अगस्त को उन्होंने क्या किया था, अपना जो शरीर था वो त्याग दिया था। उस दिन वो शहीद हो गए थे बेनीताल में। अब बात आती है 2001 की। 11 जनवरी को भाजपा सरकार ने अस्थायी राजधानी चयन आयोग का गठन किया था। तो 11 जनवरी को किस क्या हुआ था? ये आपका हुआ था स्थायी राजधानी चयन आयोग बना था 2001 में। 2002 में 28 नवंबर पुनः कांग्रेस ने इसे जीवित किया था, मीन्स दोबारा से स्थायी राजधानी चयन आयोग को बनाया गया था 2002 में। 2003 में एक फेब, फर्स्ट फरवरी को जो आयोग बना था, अध्यक्ष थे उसके जस्टिस वीरेंद्र दीक्षित, तो इसी को दीक्षित आयोग के नाम से भी जाना जाता है। 2003 में ये बना था। 2008 में 17 अगस्त को इसने अपनी, इस आयोग ने अपनी जो दीक्षित आयोग था इसने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की और गैरसैंण राजधानी को इसने खारिज कर दिया और देहरादून को अस्थायी राजधानी की सिफारिश भी की थी। 2012 में 3 नवंबर मुख्यमंत्री बहुगुणा ने विधानसभा भवन बना, बनाने का निर्णय किया था। 3 नवंबर को 2012 में गैरसैंण जो था वो वहाँ पे एक विधानसभा भवन बनाने का निर्णय किया गया। 2013 में 14 जनवरी को मुख्यमंत्री बहुगुणा ने भराड़ी सैंण में प्रस्तावित द्वितीय विधानसभा हेतु औपचारिक शिलान्यास भी किया। तो शिलान्यास कब हुआ? 2003 में। 2012 में आप लोगों को विधानसभा भवन बनाने का निर्णय लिया गया और भराड़ी सैंण आप लोगों को याद रखना है। 2013 में 9 नवंबर को भराड़ी सैंण में भूमि पूजन किया गया और भवन निर्माण कार्य शुरू किया गया। तो यहाँ पर आप लोगों का ख़त्म होते हैं ये जो बचे हुए आंदोलन थे। जितनी चीज़ें हैं अब आप लोगों को ये चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं कि जहाँ पे आ, मार्क किया जाता है या जो चीज़ें कीवर्ड्स होते हैं उन कीवर्ड्स को आप लोग अब टारगेट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा कीवर्ड्स आप प्रैक्टिस करने की कोशिश कीजिए या उन्हें अपनी वोकेबलरी में इस्टेब्लिश करने की कोशिश कीजिए। चलिए मिलते हैं अगले लेसन में कल, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।